नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा patanjali का divya godhan ark ke fayde और इसको कैसे इस्तेमाल करना होता है वो सारा बताऊंगा। दोस्तों ये है गोवर्धन अर्क, यानी कि ये होता है गौमूत्र से बना हुआ अर्क। और दोस्तों ये भारत में निर्मित होता है। 10 एम एल का ये, यानी इसके मतलब जो क्वांटिटी है जो लेनी होती है उस हिसाब से ये बताया हुआ है। इसके अलावा दोस्तों मैं इसके अंदर बता दूं, दिव्या फार्मेसी ये आपके patanjali की है, बाबा रामदेव जी की। अब इसकी प्राइसिंग की बात कर लें तो दोस्तों मात्र चालीस रुपये का आता ही है, देख सकते हैं आप, मात्र चालीस। और पूरी इसकी क्वांटिटी की बात कर लें तो ये चार सौ पचास एम एल का। दोस्तों इसकी रेट शायद अब भी बढ़ चुकी है, पहले की रेट है ये, एक बार देख लीजिएगा आप। दोस्तों आपको इसको लेना क्या होता है, दोस्तों आपको क्या है, सुबह उठते ही जैसे आप सोकर उठें, गर्म पानी लीजिए गुनगुना, और उसमें आप इसके तीन से चार ढक्कन डाल दीजिए पानी के अंदर। और आप पानी दोस्तों ऐसा नहीं कि आप पूरा गिलास ही लेवें, उसके अंदर जैसे तीस बीस दस एम एल या बीस एम एल ले रहे हैं, तीन से चार ढक्कन इसके ले रहे हैं तो आठ दस ढक्कने मतलब पानी के लीजिए। ज़्यादा लेंगे तो थोड़ा प्रॉब्लम भी दे सकता है गैस्ट्रिक, इसलिए दोस्तों आप इसके मतलब ओवरऑल बता देता हूँ आपको, इसके चार ढक्कन ले लीजिए और दोस्तों आधा गिलास पानी ले लीजिए, उनको मिक्स करिए आधे गिलास पानी में और पी लीजिए। दोस्तों अब इसके फ़ायदे बताता हूँ आपको। दोस्तों ये ओबेसिटी यानी आपके मोटापा बढ़ रहा है तो उसको ठीक करता है, आपके डाइजेशन को अच्छा करता है, मतलब आपका पेट अच्छे से साफ़ होगा, इसको पीते ही आपको मतलब अच्छा पेट साफ़ हो जाएगा। स्किन डिसीज़ यदि आपके पिंपल्स रहते हैं, खून को प्योरीफाई भी करता है, ये दाग धब्बे रहते हैं तो उसके लिए भी अच्छा है। अस्थमा कोल्ड कफ, यदि आपके अस्थमा की बीमारी है या फिर आपको खांसी जुकाम ज़्यादा रहता है या फिर कफ रहता है बहुत ज़्यादा, छाती में बलगम जमा रहता है तो उसके लिए भी बहुत अच्छा है। इसके अलावा बता दूं दोस्तों कि जिन लोगों को वेट लॉस करना है, अपना वजन कम करना है, तो उसमें भी ये बहुत ही ज़्यादा सहायक है। इसको आप रेगुलर लीजिए, आप ती, तीन से चार महीने इसको रेगुलर लीजिए, फिर आप इसको छोड़ सकते हैं, फिर ब्रेक करके फिर ले लीजिए। दोस्तों इससे क्या आपका पेट अच्छा साफ़ होगा और जो टॉक्सिन्स जमे होते हैं हमारे शरीर के अंदर, खाए ड्राई फ्रूट्स, मतलब कहने का मतलब है कि आप जो जंक फूड खाते हो वो टॉक्सिन्स कुछ जमा हो जाते हैं पेट में, तो वो साफ़ कर देगा बिल्कुल लेटरिन के सारे, और दोस्तों आपका पेट बिल्कुल साफ़ होगा। और पीने का मैं बताऊं तो दोस्तों इसका स्वाद आपको मतलब नॉर्मल लगेगा, ऐसा भी नहीं कि बहुत ज़्यादा ख़राब लग रहा है। इसका आप जैसे ही पियेंगे थोड़ा सा अटपटा सा लगेगा, कुछ लोगों को तो मतलब थोड़ा अटपटा सा लगेगा, तो आप फटाक से पी लें तो सही रहेगा। और कुछ लोगों के लिए नॉर्मल है, जो मतलब ऐसे करेगा नहीं कि भाई ये गोवर्धन अर्क है, तो इस हिसाब से आप इसको, क्योंकि काऊ के गो काऊ के मूत्र से बनाया हुआ होता है ये गोवर्धन, तो दोस्तों वो चीज़ देख लीजिएगा आप जैसा भी एक बार स्वाद करके। और दोस्तों इसको आप खोलें जब भी तो इसको टाइट से ऐसे बंद करना ज़रूरी होता है, क्योंकि फिर ये क्या ख़राब हो जाता है, नीचे से आपके ये जमा होने लग जाता है। इसके अलावा बता दूं दोस्तों कि इसको खोलने के बाद आपको इसको एक, एक से डेढ़ महीने तक ही यूज़ करना होता है आप, क्योंकि दोस्तों फिर ये जमने लग जाता है नीचे। तो दोस्तों ये इसका रिव्यू था, मेरा व्यक्तिगत ये था कि इसके इस्तेमाल से पेट बहुत जल्दी साफ़ होता है और वज़न भी वेट आपका लॉस होता है तो उसमें बहुत ज़्यादा कारगर है। जिन लोगों का बहुत ज़्यादा वेट बढ़ चुका है और टॉक्सिन्स रहते हैं तो वो ज़रूर यूज़ करें। और वैसे भी नॉर्मल यूज़ है, आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाएगा, ब्लड प्योरीफाई करेगा और स्किन डिसीज़ में भी नहीं आने देगा और इसका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं है, तो यूज़ कर सकते हैं। यदि आपको ये चाहिए तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप परचेज़ कर सकते हैं। इसके अलावा हमारा दूसरा यूट्यूब चैनल भी है तो उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन दे दूँगा, उसको भी आप विजिट करिए, देखिए ज़रूर। इसके अलावा कुछ भी पूछना हो तो आप ज़रूर पूछ सकते हो और आप अपने रिव्यू भी शेयर कीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।